जुलाई 2024 से तिरपन फीसदी महंगाई भत्ता और दिवाली बोनस केंद्रीय कर्मचारियों और राज्य कर्मचारियों के लिए ताज़ा अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत हम सभी का फिर से एक और ताज़ा अपडेट में। दोस्तों, त्यौहार का सीजन शुरू हो चुका है और सरकारी कर्मचारी इस उम्मीद में है कि जल्द से जल्द उन्हें दिवाली बोनस के साथ जुलाई 2024 से मिलने वाले महंगाई भत्ते का भी तोहफा मिले। तो इसी के बीच एक बड़ी खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है और खबर ये है कि केंद्रीय कर्मचारियों के साथ साथ उत्तर प्रदेश के लाखों राज्य कर्मचारियों को दिवाली से पहले बोनस दे दिया जाएगा। दैनिक समाचार पत्र में छपी ये महत्वपूर्ण खबर जिसके बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। केंद्रीय कर्मचारियों को दिवाली से पहले बोनस मिलने की घोषणा के बाद अब उत्तर प्रदेश सरकार भी अपने अराजपत्रित कर्मचारियों को बोनस देने की तैयारी में है। बोनस दिए जाने से संबंधित पत्रावली वित्त विभाग तैयार कर चुका है। इसी सप्ताह राज्य सरकार की तरफ से बोनस दिए जाने की घोषणा की जा सकती है। पूर्व के वर्षों की भांति इस साल अधिकतम सात हजार रुपये तक का बोनस कर्मचारियों को देने की तैयारी है। सूत्रों के मुताबिक बोनस की पत्रावली तैयार करने के बाद वित्त विभाग अब इस पर राज्य सरकार की सहमति लेगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सहमति के बाद बोनस का आदेश जारी कर दिया जाएगा और बोनस का लाभ करीब पंद्रह लाख कर्मचारियों को होगा। बोनस देने पर सरकार के खजाने पर 1025 करोड़ रुपए से अधिक का भार पड़ेगा। वहीं पर केंद्रीय कर्मचारियों को भी जल्द ही बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। रेलवे कर्मचारियों के लिए प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस का ऐलान सरकार के द्वारा कर दिया गया है और सरकारी कर्मचारियों को सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन रुपये का बोनस दिया जाएगा। वहीं पर अन्य केंद्रीय कर्मचारी और सैन्य कर्मियों को मिलने वाले Adhoc bonus का ऐलान अभी तक नहीं किया गया है। उसको लेकर उम्मीद की जा रही है कि इसी सप्ताह केंद्र सरकार इसके बारे में बड़ा फैसला ले सकती है। सूत्रों के अनुसार केंद्र सरकार का फैसला आते ही राज्य सरकारें भी इसका ऐलान कर देंगी। और यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि आज होने वाली केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी के साथ साथ केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाले Adhoc bonus पर भी मोहर लग सकती है। तो आज बड़ा फैसला आ सकता है महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी और बोनस के ऐलान को लेकर। यदि केंद्र सरकार आज ऐलान करती है तो केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता, मौजूदा महंगाई भत्ता पचास फीसदी से बढ़कर तिरपन फीसदी हो जाएगा और इसका फायदा एक करोड़ से ज़्यादा कर्मचारियों और पेंशनर्स को मिलेगा। साथ में ही उन्हें तीन महीने का एरियर भी दिया जाएगा, यानी कि जुलाई से लेकर सितंबर 2024 तक का एरियर भी दिया जाएगा और बढ़ा हुआ महंगाई भत्ता भी उन्हें अक्टूबर महीने की सैलरी और पेंशन के साथ में दे दिया जाएगा। तो इस तरीके से जल्द ही कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी मिल सकती है कि जुलाई 2024 से उन्हें तिरपन फीसदी महंगाई भत्ता और Adhoc bonus का भी सौगात मिल सकती है। ये बड़ी अपडेट लाखों सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए। जैसे ही केंद्र सरकार ऐलान करती है, राज्य सरकारें भी अपने कर्मचारियों को ये तोहफा दे देंगी।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें आपके दोस्तों के साथ। चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।